नमस्कार दोस्तों वेलकम बाक्टुमा हिंदी चानल और अब वक्त हो चला है एक कलेक्टिव रीडिंग का इससे पहले हम कलेक्टिव रीडिंग में डीप जाए आप सब लोग अटेंडेंस लगा दें अपनी-अपनी क्योंकि दोस्तों आप सबको ये कॉंटरिब्यूशन देना है बाकी सभी inner work करने वाले लोगों को बताना है जो कि शायद संख्या में उत्रे नहीं जतने बाकी विश्व में लोग हैं उनको ये बताना है कि वो अकेले नहीं है आप भी इस चीजमें उनके साथ हो तो आईए शुरू करते हैं और जानते हैं कि हमारा theme क्या है theme का जानना बहुत ज़रूरी है theme है हमारा community तो अब जो भी आज का collective reading का message है वो community से related है और एक और चीज जो मुझे feel हो रही है let's see वो आती है कि नहीं अभी इसमें concern, very good और देखते हैं और क्या है एक और चीज thoughts false person, very nice तो अब कुछ-कुछ बात clear हो चुकी है तो दोस्तों inner work की जर्णी में इनसान बहुत सारे lessons सीखता है और lessons इतने important है इस जर्णी में जैसे की सांस बिन oxygen के हो ही नहीं सकती है उतने ही important lessons है inner work की जर्णी में तो सबसे पहला card जो आया है वो community का है तो ये lesson जो है वो ज़रूर आपकी community से यानि की society से आसपास की दुनिया से आपने सीखा है और आप इसे सीख रहे हैं या फिर सीख चुके हैं दोनों में इससे कोई एक possibility है लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पर हो तो ये कोई coincidence नहीं है क्योंकि हमारी ही intuition की वज़े से हमें इस तरह की information और इस तरह की channelings और इस तरह का content मिलता है जैसी हमारी intuition होती है उसी तरीके की चीज़ों को हम attract करते हैं तो अगर आप इस message को attract कर रहे हो तो ये वाया आपकी intuition के level से ही आपको attract हुई है इससे पहले past में भी आपने काफी चीज़ों को काफी content को attract किया होगा और अब आपको लगता होगा कि यार वो content तो मेरे किसी काम का नहीं था या फिर किसी case में लगता कि हाँ अगर वो content नहीं होता तो मैं आज यहां नहीं होता इसको कुछ इस तरह से भी ले सकते हैं कि जंदिगी में कुछ ऐसी घटनाएं आपके साथ घटी होंगी जो हो सकता है उस वक्त इतनी ज़ादा impactful ना लग रही हो लेकिन उनका भी एक role था similarly इस community में हमें बहुत सारे लोग मिलते हैं society में में बहुत सारे लोग मिलते हैं इस दुनिया में हमें बहुत सारे लोग मिलते हैं लेकिन उन में से कुछ लोग जो होते हैं, वो हमारे लिए genuine concern रखते हैं, और कुछ लोग हमारे लिए genuine concern नहीं रखते हैं, हमारे thoughts का हमारी इस journey पे बहुत ज़ादा impact है, और आपका एक thought हमेशा रहा है, you have to babysit all the grown-up folks around, यानि कि आप बच्पन से ही एक तरह से बहुत सारे लोगों का ध्यान रखते हैं, even grown-up लोगों का, आपके template में ऐसा भी देखा गया है कि male gender को जादा prefer किया गया है, female gender के उपर, अगर आप खुद एक male हैं तो हो सकता है, आपको भी इस बात से trigger किया हो, लोगों ने, या फिर ये कुछ ऐसा होगा कि अगर male gender को prefer नहीं किया होगा, तो फिर favoritism बहुत रहा होगा, यानि कि कोई favorite person आपकी इर्दगेद रहा होगा, आपके parents के, आपके adults के, आपके grand parents के, किसी के भी, तो मिशा उसको ही importance दी गई होगी, आपके, आस पास बहुत सारे enabled narcissist भी हैं, this person is an enabled narcissist, और someone harasses you simply because they want to feel authority over others, कुछ ऐसे लोग भी आपको मिले हैं, जो कि दूसरों को सिर्फ इसलिए harass करते हैं, कोई खास reason नहीं होता, क्यों दूसरों को क्यों तंग कर रहे हैं, क्यों परिशान कर रहे हैं, क्यों आते जाते किसी को टो कर रहे हैं, वो सिर्फ ऐसा इसलिए करते है क्योंकि उनकी खुद की कोई inner authority नहीं होती है, उनके खुद के जीवन में उनकी कोई authority नहीं होती है, उनके office में, उनके workplace में भी उनकी कोई खासी authority नहीं होती है, तो पिर वो ऐसे लोगों को तंग करते हैं, खास दोर से empathetic लोगों को, जिन पे वो अपनी authority दिखा के, खुद को powerful feel कर सके तो जाहिर सी बात है जब इस तरह के लोग आपकी life में आई होंगे तो आपको बहुत सी ऐसी चीज़े feel होई होंगी बहुत सी ऐसी लक्षमी जी पीचे से कुछ बोल रही हैं बहुत सी ऐसी चीज़े feel होंगी आप बहुत सी thoughts ऐसे आई होंगे जुन्हें आपको बहुत परिशान भी क्या होगा इस चैनलिंग से तो लक्षमी टोटली resonate करें लक्षमी लक्षमी इधर आओ इधर आओ इधर आओ सब को हाई बोलो तुम बीचे से चैनलिंग कर रही हो ना अच्छा लक्षमी टोटली अग्री करती है इस बात से और उसको लगता है कि हाँ दुन्या में ऐसे लोग होते हैं जो दूसरों को हरास करके पावर लेते हैं लेकिन आप यह चीज क्यों सीख रहे हैं आप ऐसी बहुत से चीज़े जानते हैं जिसके लिए आपको क्रेड़िट नहीं दिया है तुझे किस बात का क्रेड़िट नहीं मिला अच्छा हो गया ओके तो दोस्तों वापस आजाते हैं आपे लक्षमी अपनी बाते बोलके जा चुकी है तो एक lesson तो आपने ये सीखा है कि आपको लोग credit नहीं दे रहे हैं क्योंकि ऐसी बहुत से चीज़ें जो आपके लिए obvious रही हैं लेकिन उनके लिए नहीं क्योंकि जब हम inner work करते हैं न दोस्तों तो बहुत से ऐसी चीज़ें होती जो हमारे को तो obvious लगती हैं बट दूसरों को obvious नहीं लगती बहुत से ऐसी बाते होती हैं जो हम तो समझते हैं बट काफी लोग नहीं समझते हैं और ऐसे में अगर कुछ enabled narcissist आपके आसपास आ जाते हैं तो वो आपको किसी ना किसी दूविदा में डाल सकते हैं किसी ना किसी concern में डाल सकते हैं लेकिन क्योंकि आप इस community के लिए work भी करने आये हो और साथ ही ये देखिए false person ये जो false person है जो अपना weight आप पे डाल रहे हैं तो कहीं दफ़े क्या होता है कि ये जो enabled narcissist होते हैं ये हमारी जंदगी में सिर्फ इसले आते हैं ताकि हम level अप कर सकें और हर level में हमें कोई ना कोई devils मिलते हैं तो वह devils हमें सिर्फ इसले मिलते हैं ताकि हम अगले level पे जा सकें और और भी बहुत कुछ प्राप्त कर सकें ऐसा नहीं कि सिर्फ devils ही होते हैं हर level पे gifts भी होते हैं बहुत सारे ये gifts ये levels ये सारे challenges हमें इसले मिलते हैं कि हम जो earth पे यहां पर अपना volunteering का काम करने आये हैं वो हम आसानी से कर सकें तो एक lesson तो ये रहा कि आप ठीक है आपने babysit किया आपके आसपर जितने भी बड़े लोग थे आपने उनका ध्यान रखा आपने उनकी care करें आपने उनके लिए वो सब कुछ किया जो शायद एक उलाद नहीं करता लेकिन ये मैं आपको इसलिनी बता रही कि हम उनसे नाराज हो जाएं उनमें कोई कमिया निकालें वो भी जितना कर सकते थे उन्होंने किया लेकिन आपने ये देगा कि आप उनसे अलग थे और आप उनसे मेचौर थे इन फैक्ट आपकी किसमत बहुत अनोखी रही है और बहुत यूनीक किसमत भी रही है शायद अपने लोगों के बीच में आप ही कैसे रहे होगे जो सबसे ज़्यादा अलग और सबसे ज़्यादा किसमत वाले भी कह सकते हैं और हो सकता है इसी वज़े से बहुत सारे लेकिन अगर आप पलट के देखेंगे ना तो आपको अपनी जर्नी से कोई शिकायत नहीं रहेगी चूंकि आज आज आप जहां पे भी हो वो एक बहुती सही जगा है यह आप जानते हो आपने यह सीखा इन सारे इनेबल नार्सिस्स लोगों से मिलके या सारी चालेंजिस को जहेल के या सारे फॉल्स परसंस को देखके या अपने सारे थौट्स अब तक जो आपके पास आए जिन्होंने आपको कभी रुलाया तो कभी हसाया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन आपके हाथ लगा और वो यह है कि हर ताले में हर चाबी फिट नहीं होती जी हाँ द उसके पास एक मास्टर की आ जाती है और जिसके पास यह मास्टर की आ जाती है वो लोगों को जब देखता है ना तो वो ऐसे भी देखता है कि यार ये बंदा इस चाबी का है और इस ताले में नहीं लगेगा या फिर ये ताला इस चाबी में नहीं लगेगा आपके पास च और दुनिया में जो भी चैलेंजिस हैं आपके पास और जो भी चीज़े आप कर रहे हैं इन सारी चीज़ों को सही तरीके से करने के लिए इन सारी चीज़ों में आगे बढ़ने के लिए आपको ये लेसन सीखना बहुत ज़रूरी है कि कौन सा इनसान कहां पर फिट होता है औ और जो जहां पर fit नहीं होता आप उसे वहाँ से हटा दीजे, आप उसे remove कर दीजे immediately, because जितना आप उस चीज को pursue करेंगे या जितना उस चीज में घुसेंगे उतना ही आपको तकलीफ होएगी, या फिर कह सकते हैं कि जितना आप work around कर सकते हो किसी के साथ, किसी के द्वारा, कि की help से, उतना आप करो, और जितना आप work around नहीं कर सकते हैं, फिर आप उसे work around नहीं करो, किसी किसी situation में आपको work around करना आना चाहिए, क्योंकि हो सकता है, कि वो इनसान किसी और ताले में fit हो रहा, मतलब वो एक ऐसी चाबी है, जो भले इस ताले में fit नहीं हो रहा, जो आपक से strong है, क्योंकि कहीं ऐसे लोग होते हैं, जो इतने बुरे नहीं होते हैं, पर उनके हालाद बुरे होते हैं, उनकी upbringing बुरी होती है, या फिर उनकी सोचने समझने की शक्ती इतनी strong नहीं होती है, हो सकता है कि वो किसी काम में बिलकुल भी fit ना बैठते हो, लेकिन किसी और का इसको figure out करना है, आपने मेरी वो channeling भी सुनी होगी, I think इससे पिछली वाली थी, जिसमें मैंने comparison के बारे में बताया था, comparison में भी यही होता है कि जब हम बार बार लोगों को compare करते हैं, तो हम उनके असली talent से हड जाते हैं, और हर इंसान में कोई ना कोई खूबी, कोई ना क आप उन्हें हटा दो, यानि कि जो thoughts, जो लोग या जो thoughts आपके साथ बिल्कुल भी match नहीं करते हैं, आपके साथ बिल्कुल fit in नहीं होते, उन्हें तो आप एक given situation में हटा ही दो, क्योंकि वो false person है, totally false person है, वो आपके किसी काम के नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो इस community का हिस्सा है, जो भी आप कर रहे हैं, उसका हिस्सा है, किसी project का, किसी mission का हो सकता है, वो आपके साथ काफी समय से रहे हूं, समय भी एक ऐसा मापदंड है, जिसको याद रखना चाहिए, और उनका concern आपके प्रती genuine हो सकता है, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं, these people act like they don't see you, मतलब कुछ ऐसे लोग हैं, जो ऐसे behave करते कि उनको ना आप दिखाई देते हो, ना आपका सच दिखाई देता है, ना आपका lifestyle दिखाई देता है, ना आपका empathetic nature दिखाई देता है, और ऐसा इसलिए है क्योंकि कोई ऐसी सचाई है जो आप उनके सामने लेकर जा रहे हो, लेकिन वो से देखना नहीं चाते हैं, तो आपको भी अंदेखा करते हैं, और वो सत्य जो आप उनके आगे लेकर जा रहे हो, उसे भी अंदेखा करते हैं, तो फिर इस तरह के लोगों कैसे कर सकते हो अब हर किसी की help नहीं कर सकते है जो लोग अपना भला ही नहीं करना चाते है जो आगे ही नहीं बढ़ना चाते है अब उनको घसीट के कैसे ले जा सकते है अब घसीट के आप कब तक ले जाओगे कहां तक ले जाओगे वो ले जाना आपके लिए भी impossible रहेगा आ आप उनी को ले जा सकते हो जो आपके साथ कंदे से कंदा मिला के चलना चाहते हैं या फिर जो आपके साथ साथ अटलीस आपको फॉलो कर रहे हैं आपके पीछे पीछे आ रहे हैं आगे आ रहे हैं कोशिश तो कर रहे हैं आप उनको भी अपने साथ ले जा सकते हैं जिनके पा और साथ में आपको दिया है common sense और logic, भरोसा एक बहुत अच्छी चीज है और विश्वास एक बहुत अच्छी चीज है, लेकिन भगवान आपको at the same time एक smart व्यक्ति बनते वे भी देखना चाते हैं, ताकि आप अपने common sense को, logic को और emotions को, सारी चीजों को balance में लेके आगे इस चानलिंग से, इस collective reading से, इस message से resonate करता है, वो वाकी में एक ऐसा व्यक्ति है, जो surrender करना चाहता है, या कर चुका है, या करना जानता है, क्योंकि शर्णागती ही एक ऐसी चीज है, जो हमें आगे बढ़ा सकती है, और दूसरा ये information आपके पास होनी जरूरी है, कि आपका solar आपके solar plexus, यानि कि आपकी energies, अगर align नहीं होंगे, अगर आप out of alignment होगे, तो फिर आप आगे कैसे बढ़ोगे, और अपने solar plexus को अगर आप strong रखोगे, यानि कि राम ध्वनी को अगर आप बार बार सुनोगे, जो कि scientifically proven है solar plexus का sound है, मनीपुर चक्र का sound है, तो automatically आपके सारे चकराज alignment में आ जाएंगे, और जैसे ही सारे चकराज alignment में आ जाएंगे, तो दीरे-दीरे आपकी नाडियां खुल जाएंगी, दीरे-दीरे आपके सारे काम होने लग जाएंगे, आप अपने avatar self में आ जाओगे, और मुझे अब बड़ी हरानी होती है, क्योंकि यह वा और यह बात पते क्यों फैलरी, यह बात इसलिए फैलरी क्योंकि कहीं लोगों ने इसको अजमा के देखा होगा, ट्राइ किया होगा, और उनको इससे कोई फाइदा या कोई सुकून मिला होगा, तो इसलिए अब वो इससे स्ट्रेंथन करना चाहते हैं, तो यह बहुत ही great unique information ह जो मैं आपको दे रही हूँ, और इसी great बात पर मैं इस particular session को close करती हूँ, personal sessions और therapies के लिए मेरा email address है, और नीचे description box में सारी therapies की details दी गई है, साथी मेरी book in the name of love, a journey of finding her ultimate soulmate की kindle copy का link दिया गया है, दोस्तों, kindle copy ही खरीदना, और जो पुरानी paperback copy है वो मत खरीदना, वो सब से oldest version है, उसके बाद मैंने अपनी book को edit करके दुबारा से kindle पे डाला था, और मैं नहीं चाती हूँ कि paper waste किया जाए, फालतु में पेड काटे जाए paper के चक्कर में, इसलिए kindle को ही मैं अपना platform as a platform use करती हूँ, और आगे भी जितनी books आएंगी, वो सब kindle पे ही आनी इसलिए मैं चाती हूँ कि आपको latest edited version मिले, आप चाहे तो मेरे content को support भी कर सकते है, super thanks button को, press करके आप अपना contribution दे सकते हैं, thank you so much for being a part of the inner world, inner work world, I will see you soon in another one, one love, peace out and Jai Shriram